Agra के Taj Mahal के पूर्वी गेट पर बीते दिन एक अजीबोगरीब मामला देखने को मिला, जब हथकड़ी लगाए एक कैदी को Taj Mahal के अंदर जाने की कोशिश करते हुए देखा गया। इस मामले ने पर्यटकों और स्थानीय लोगों को हैरान कर दिया है। इस बीच एसआई के कर्मचारियों ने कैदी को Taj Mahal में प्रवेश करने से रोक दिया, हालांकि उसके साथ पुलिसकर्मी भी मौजूद थे। बताया जाता है कि यह घटना तब शुरू हुई जब हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले से एक कैदी को पेशी पर लाया गया। पुलिसकर्मियों के साथ Taj Mahal घूमने की इच्छा रखते हुए कैदी हथकड़ी लगाए हुए सीधे Taj Mahal के पूर्वी गेट पर पहुंच गया। यह दृश्य देखकर लोग आश्चर्यचकित हो रहे थे, क्योंकि कैदी को न तो पुलिसकर्मियों ने हथकड़ी से बांधा रखा था और न ही उसे किसी अन्य तरह की पाबंदी में रखा था। कैदी बड़े आराम से खुले आसमान के नीचे टहलता हुआ नजर आया। इस दौरान पुलिसकर्मियों ने न केवल कैदी को Taj Mahal में प्रवेश करने दिया, बल्कि वे उसके साथ एक मेहमान की तरह व्यवहार करते नजर आए। स्थानीय लोगों और पर्यटकों ने इस अजीबोगरीब हरकत को अपने कैमरों में कैद करने की कोशिश की, तो पुलिसकर्मियों ने उनसे कैमरा छीनने की भी कोशिश की। फिलहाल यह घटना Agra के पर्यटन स्थल Taj Mahal में एक गंभीर चर्चा का विषय बन गई है। लोग यह सोचने लगे कि कानून और सुरक्षा व्यवस्था का इस तरह से मजाक कैसे उड़ाया जा सकता है। यह मामला तब और पेचीदा हो गया जब यह पता चला कि पुलिसकर्मी हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले से आए थे और कैदी को पेशी पर लाने के दौरान उन्होंने अपनी ड्यूटी की मर्यादा का उल्लंघन किया। पुलिसकर्मियों का कैदी को Taj Mahal पर लाने का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है।